नमस्कार, मैं हूं मयूरिका और आप VNMTV पर देख रहे हैं mudde ki Baat. आज mudde ki Baat में होंगी सेंगोल पर सियासत। लोकसभा चुनाव के बाद संसद का पहला सत्र चल रहा है। नवनिर्वाचित लोकसभा सदस्यों के शपथ ग्रहण और स्पीकर चुनाव के बाद आज राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने दोनों सदनों के संयुक्त सत्र को संबोधित किया। इन सबके बीच संसद में स्थापित किए गए सेंगोल पर सियासत गर्मा गई है। विपक्षी दलों ने संसद भवन में स्पीकर के आसन के पास स्थापित सेंगोल को हटाने की मांग शुरू कर दी है। समाजवादी पार्टी ने सेंगोल को राजशाही का प्रतीक बताते हुए उसे हटाकर उसकी जगह संविधान स्थापित करने की मांग की है। समाजवादी पार्टी के राज्यसभा सांसद आरके चौधरी ने कहा है कि संविधान महत्वपूर्ण है, लोकतंत्र का प्रतीक है। अपने पिछले कार्यकाल में प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बीजेपी सरकार ने संसद में सेंगोल स्थापित की थी। सेंगोल का अर्थ है राजदंड। इसका अर्थ राजा का डंडा भी होता है। रियासती व्यवस्था को खत्म करके देश आजाद हो गया है। देश राजा के डंडे से चलेगा या संविधान से? मैं मांग करता हूं कि संविधान को बचाने के लिए संसद से सेंगोल को हटाया जाए। आरके चौधरी के इस पत्र पर समाजवादी पार्टी के मुखिया और सांसद अखिलेश यादव का भी बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि मुझे लगता है कि हमारे सांसद शायद ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जब सेंगोल को स्थापित किया गया था तब प्रधानमंत्री ने इसके सामने सिर झुकाया था। शायद शपथ लेते वक्त ये इसे भूल गए। हो सकता है कि मेरी पार्टी ने उन्हें ये याद दिलाने के लिए ऐसा कहा हो। जब प्रधानमंत्री इसके सामने सिर झुकाना भूल गए तो शायद वो भी कुछ और चाहते थे। वहीं कांग्रेस पार्टी ने सेंगोल मुद्दे पर समाजवादी पार्टी का समर्थन किया है। पार्टी ने कहा कि सेंगोल पर SP की मांग गलत नहीं है। कांग्रेस सांसद रेणुका चौधरी ने इस पर कहा कि बीजेपी ने अपनी मर्जी से संसद में सेंगोल लगा दिया है। समाजवादी पार्टी की मांग गलत बिल्कुल नहीं है। सदन तो सबको साथ लेकर चलती है, लेकिन बीजेपी सिर्फ मनमानी करना जानती है। सेंगोल मुद्दे पर आरजेडी लीडर मीसा भारती ने कहा कि सेंगोल को हटा देना चाहिए, ये लोकतंत्र में है, राजतंत्र में नहीं। सेंगोल को म्यूजियम में लगाना चाहिए, ये राजतंत्र का प्रतीक है, सेंगोल इसलिए हटा देना चाहिए। वहीं भारतीय जनता पार्टी के नेता भी कैसे पीछे रहते। बीजेपी के लोकसभा सांसद खगेन मुर्मू ने आरके चौधरी के बयान पर कहा कि इन लोगों को दूसरा कोई काम नहीं है, इन्होंने संविधान के बारे में गुमराह किया है, ये लोग संविधान को मानते ही नहीं हैं। मोदी जी संविधान को बहुत सम्मान देते हैं। समाजवादी पार्टी के नेता के बयान पर बीजेपी सांसद महेश जेठमलानी ने कहा कि सेंगोल राष्ट्र का प्रतीक है, सेंगोल को स्थापित किया गया था, उसको अब कोई नहीं हटा सकता। वहीं केंद्रीय मंत्री जयंत चौधरी ने इस पर कहा कि ये लोग यही सब काम करते हैं, ये देश का सर्वोच्च सदन है, ये लोग सुर्खियों में आने के लिए सस्ती बातें करते हैं। संविधान को हम सब मानते हैं, अकेले समाजवादी पार्टी ने संविधान का कोई ठेका नहीं लिया है। आरके चौधरी के बयान पर पलटवार करते हुए केंद्रीय मंत्री और एलजेपी के नेता चिराग पासवान ने कहा कि इनकी जनता ने इनको काम करने के लिए चुना है और यहां संसद में आकर ये लोग सिर्फ विवाद पैदा करना चाहते हैं। ये लोग सिर्फ नकारात्मक राजनीति ही कर सकते हैं, ये लोग सिर्फ बंटवारे की राजनीति करते हैं। वहीं बीजेपी सांसद रवि किशन ने कहा कि जीते हैं ये लोग, अच्छी बात है, लेकिन इनकी मति भ्रमित हो गई है। ये लोग अपने सांसद की तुलना भी भगवान राम से करने लगे हैं, इनके पतन की शुरुआत हो गई है। तो इसी तरह की प्रतिक्रिया लगातार राजनेताओं की सेंगोल को लेकर सामने आ रही है। आज दिन भर सेंगोल को लेकर घमासान मचा रहा। दरअसल संसद में स्थापित किए गए सेंगोल का आधुनिक इतिहास भारत की आजादी के साथ जुड़ा हुआ सामने आया है। जब तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू को सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक के तौर पर सेंगोल सौंपा गया था। बता दें कि नए संसद भवन के निर्माण के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में संसद भवन के भीतर स्पीकर की कुर्सी के पास सेंगोल स्थापित किया गया था। सेंगोल को तमिलनाडु की एक मंदिर से लाया गया था और इसे बड़े ही धूमधाम से संसद में स्थापित किया गया। अब जब समाजवादी पार्टी के सांसद ने इस पर सवाल खड़े कर ही दिए हैं और इसे हटाने की मांग कर ही दी है, तब सेंगोल के इतिहास पर खूब चर्चा हो रही है। इसके इतिहास का जिक्र करें तो यह सदियों पुराना बताया जा रहा है। इसका रिश्ता चोल साम्राज्य से रहा है। इतिहासकारों की माने तो चोल साम्राज्य में राजदंड सेंगोल का इस्तेमाल सत्ता के हस्तांतरण के लिए किया जाता था। राजदंड सेंगोल भारत की स्वतंत्रता से जुड़ा एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक प्रतीक है। जब अंग्रेजों ने भारत की आजादी का ऐलान किया था, तब सत्ता हस्तांतरण के प्रतीक के तौर पर सेंगोल का इस्तेमाल किया गया था। लॉर्ड माउंटबेटन ने सन 1947 में सत्ता के हस्तांतरण को लेकर नेहरू से सवाल पूछा कि सत्ता का हस्तांतरण कैसे किया जाए। इसके बाद नेहरू ने राजा गोपालचारी से राय ली थी। उन्होंने सेंगोल के बारे में जवाहरलाल नेहरू को जानकारी दी। इसके बाद सेंगोल को तमिलनाडु से मंगवाया गया और राजदंड सेंगोल सत्ता के हस्तांतरण का प्रतीक बना था। अब जब इसे संसद में स्थापित कर दिया गया है, तब सत्ता के हस्तांतरण वाले मामले पर काफी विवाद होना लाजमी था। वैसे काफी दिनों पहले नई संसद में इसे स्थापित किया गया है, लेकिन नई लोकसभा का जब गठन हुआ है तब इस पर खुलकर सियासी घमासान हो रहा है। आज दिन भर पक्ष विपक्ष के नेता सेंगोल पर अपनी अपनी राय देते रहे। वैसे देश के मुद्दे बहुत अलग है। देश के मुद्दे रोजगारी, बेरोजगारी, देश के मुद्दे पेपर लीक होना, परीक्षाओं को सुचारू रूप से करवाना है, लेकिन उन सबको पीछे छोड़कर पक्ष और विपक्ष के नेता अलग-अलग मुद्दों पर आपातकाल पर ध्यान भटकाया जा रहा है। वहीं अब सेंगोल की बातें हो रही है। देश इंतजार कर रहा है कि अब तो हमने सरकार भी बनाकर दे दी, अब तो सदन शुरू भी हो गया, अब तो देशवासियों के हित में कुछ अच्छा होना चाहिए। आ, इसी मांग के साथ आज के mudde ki Baat को समाप्त करती हूं। कल फिर 8 बजे mudde ki Baat लेकर हम VNMTV पर हाजिर होंगे। VNMTV को जरूर देखते रहे। यूट्यूब चैनल है, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि वीएनएम का हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं, शेयर कर लीजिए। Daily Hunt, Vodafone TV, Jio TV और जियो टीवी फाइबर पर 498 नंबर के चैनल पर VNMTV को चौबीसों घंटे लगातार देखा जा सकता है। देखते रहिए वीएनएम, जुड़े रहिए वीएनएम के साथ। नमस्कार।